हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में मैं लाया हूँ ये बाइक का जो मेन स्विच होता है, जैसे कि फॉग लाइट का, तो ये स्विच जो है ये ख़राब हो जाता है थोड़ा सा प्रॉब्लम होने के कारण, जैसे कि पानी जाने से ये प्रॉब्लम आ जाती है, बट इसे repair करना बिल्कुल ही आसान है। मैं आपको इस वीडियो में इसे repair करके दिखाऊंगा ताकि आपके पास अगर इस तरह के स्विच अवेलेबल है तो आसानी पूर्वक आप इसे repair कर सकते हैं। तो आप मेरे साथ इस वीडियो के लास्ट तक बने रहें। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर क्लिक कर दें ऐसे ही इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं इन सारे स्विच को कैसे खोलना है वो मैं आपको खोल करके दिखा रहा हूँ। क्या इसमें इन किया रहता है वो भी आप देख सकते हैं। जैसे कि दो टर्मिनल है, इसके बाद एक टर्मिनल लगा हुआ रहता है दो टिप की तरह, वो क्या होता है कि दोनों को आपस में शॉर्ट करता है। और इसके बाद स्प्रिंग रहता है, एक लोहे की छोटे से बॉल का यूज किया जाता है, जो क्या होता है कि जैसे आप जब स्विच को ऑन ऑफ करते हैं तो पुट की जो आवाज़ें आती है उससे, और ये स्प्रिंग क्या करता है कि दोनों को आपस में टच करने में काफ़ी हेल्प रहता है। अब देखें कि यहाँ पर इन सभी में पानी जाने के कारण यहाँ पर जंग की तरह लग चुका था। मैं इसे यहाँ पर सरेस पेपर की हेल्प से बिल्कुल ही क्लीन करूँगा। इसके बाद इसे भी क्लीन करूँगा और मैं क्या करूँगा कि इन सभी को जरा सा वॉश कर लूँगा ताकि बिल्कुल ही क्लीन हो जाए और बिल्कुल परफेक्ट हो जाए। मैं यहाँ पर ये देखें कि ये लोहे का जो बॉल है इसमें भी जंग लग चुका है, जिसके कारण सही से पुश नहीं हो पा रहा था, तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम होने के कारण हो जाती है। तो अब देखें कि इन सारे को जरा सा मैं क्लीन करूंगा और स्प्रिंग को जो दब चुका है वो स्प्रिंग को मैं जरा सा फैला ले रहा हूं ताकि अच्छे से पुश होना शुरू हो जाए, थोड़ा सा हार्ड हो जाए। और इसके बाद मैं यहाँ पर एक ऑयल का भी यूज कर दूंगा। तो अब देख सकते हैं कि बिल्कुल क्लीन करके वॉश करके मैं लाया और इन सभी में मैं बिल्कुल अच्छे से सेटअप करने के बाद मैं यहाँ पर एक ऑयल का यूज करूंगा और कैसे कैसे मैं सेट कर रहा हूँ वो आप देखेंगे। तो ये देख सकते हैं कि ये मशीनी ऑयल है और इसका मैं जरा सा यूज कर दिया हूं ताकि बटन जो है वो जल्द खराब ना हो, इसमें अगर पानी भी जाए तो कोई प्रॉब्लम ना हो और साथ में ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। अब देखें सेटिंग जिस तरह से मैं निकाला था उसी तरह से मैं अच्छी तरीके से सेटिंग भी कर दे रहा हूँ। इसके बाद फिर इसे बिल्कुल परफेक्ट रूप से तैयार कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर जो भी सेटिंग देख रहे हैं, एक वाइट एक रेड और ब्लैक जो है वो कनेक्शन का है, वाइट जो है जिसमें सेटिंग होता है और बटन रेड जो देख रहे हैं वो बटन की तरह वर्क करता है। तो अब देख सकते हैं कि बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ पर आवाज़ें भी आप सुन सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से वर्क भी कर रहा है। मैं यहाँ पर मल्टीमीटर से टेस्ट कर ले रहा हूँ कि ये स्विच वर्क कर रहा है, वो भी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। तो अब देख सकते हैं कि ये स्विच बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ कनेक्शन को मैं ऐड करके इसके बाद आप यहाँ पर बीप की आवाज़ भी सुन रहे हैं। तो देखें कि मैं ये बटन को ऑन ऑफ करूँगा और आप आवाज़ें सुनेंगे कि बिल्कुल सही से वर्क कर रहा है। तो देख सकते हैं काफ़ी परफेक्ट है ये, और ये स्विच जो है वो बिल्कुल ही सही हो चुका है। अब यहाँ पर नए स्विच की कोई आवश्यकता नहीं है। इसे रिपेयर करना बिल्कुल आसान था, जो मैं आपको करके दिखाया हूँ। और इसी तरह से मैं सेम प्रोसेस करके एक और भी जो स्विच मैं दिखाया उसे भी रिपेयर कर लूँगा। नट बोल्ट की हेल्प से बिल्कुल अच्छे से टाइट कर लूँगा। और अब देख सकते हैं इसकी आवाज़ें भी आप सुन सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। और ये स्विच रेडी हो चुका है। दूसरे स्विच को भी मैं रेडी कर दिया। इसका वायर का थोड़ा सा प्रॉब्लम था, मैं वायर को चेंज कर दिया हूँ। मैं यहाँ पर कॉपर के वायर का यूज कर रहा हूँ जो काफ़ी वेस्ट होता है, तो मैं कॉपर के वायर को यूज करके और इन सारे स्विच को मैं टेस्ट करके आपको दिखा रहा हूँ। तो देखा फ्रेंड्स किस तरह से मैंने दोनों स्विच को रिपेयर कर दिया और रिपेयर करने के बाद ये बिल्कुल ही कंप्लीट है। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू. नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, फिर मैं कुछ और लाऊंगा।